लालू नगर मधेपुरा के विश्वविद्यालय दर्शन शास्त्र विभाग में हम सभी इकट्ठा हुए हैं और अत्यंत ही कम समय में हम लोगों ने आप सबको सूचनाएँ दी और आपने कृपापूर्वक हमारे विभाग में आने का कष्ट किया। इसके लिए हम अपनी ओर से और पूरे दर्शन परिवार की ओर से आप सबों के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। और आज के इस कार्यक्रम में मैं सबसे पहले स्वागत करना चाहता हूँ अपने गुरुवर, जिनका मुझे छात्र जीवन से ही जब मैं स्नातक में पढ़ाई करता था तभी से उनका प्रत्यक्ष और परोक्ष मार्गदर्शन एवं आशीर्वाद मुझे मिलता रहा है। आप देश के जाने माने दार्शनिक हैं और दर्शन शास्त्र में आपकी दर्जनों पुस्तकें प्रकाशित हुए हुए हैं और वो इंटर से लेकर पीएचडी तक के विद्यार्थियों के लिए आपने विभिन्न विषयों पर पुस्तकें लिखी हैं और जो हमारा दर्शन शास्त्र और ख़ास करके प्राच्य विद्या जो है उसका जो सबसे बड़ा प्रकाशक है मोतीलाल बनारसी दास, उससे आपकी ढेर सारी पुस्तकें प्रकाशित हैं। तो आप प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी सर, मैं सबसे पहले आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। और मेरे लिए गौरव की बात है कि जब मुझे प्रभारी विभागाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी दी गई तो आपने मुझे बधाई दिया और मैंने आपको कहा कि सर मैं आपके बधाई को स्वीकार नहीं करूँगा, तो आप थोड़े आश्चर्यचकित हो गए कि क्यों ऐसा कह रहा है। तो मैंने कहा सर फ़ोन पर नहीं स्वीकार करूँगा, आपको आकर के बधाई देना पड़ेगा। और आपने तुरंत कहा कि कब बुला रहे हो, मैं आ रहा हूँ। तो और आपने एक दिन दो दिन पहले मैं परसों से सर ने हमको आशीर्वाद दिया था और आपने हमें समय दे दिया। तो यह आपका मेरे प्रति जो विशेष स्नेह है वो तो है ही, और दर्शन के प्रति जो आपका लगाव है उसको भी दर्शाता है, क्योंकि आप सेवानिवृत्त प्रोफेसर हैं और लगभग सत्तर वर्ष उम्र हो रही है और इस उम्र में पट, पटना से आकर के कार्यक्रम में भाग लेना और फिर वापस लौटना, आप लोग समझ सकते हैं कि कितना दुष्कर कार्य है। लेकिन आपने इस दुश्वारी को हमारे लिए <laughs> जी बहत्तर हो जी तो तो बहत्तर वर्षीय युवा का मैं चाहता हूँ सर युवा के तरीके से गर्मजोशी से स्वागत आप लोग तालियों से करेंगे सर का। मैं आपके प्रति आभारी हूँ और मैं आभार व्यक्त करता हूँ अपने विभाग के पूर्व अध्यक्ष, जो कि मानविकी संकाय के पूर्व संकाय अध्यक्ष भी हैं, और हमारे लिए गौरव की बात है, दर्शन शास्त्र के लिए यह गौरव की बात है कि आपने हमारे विश्वविद्यालय के माननीय कुलपति के पद को भी सुशोभित किया है। आपके कुलपति बनने से हमारे विश्वविद्यालय के कुलपति के पद की भी गरिमा बढ़ी है और आप हमारे अभिभावक मार्गदर्शक, आपका भी मुझे स्नातक की कक्षाओं से ही हमेशा मार्गदर्शन और आशीर्वाद मिलता रहा है। और मेरे लिए गौरव की बात है कि आप आज हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं। प्रोफेसर ज्ञानंजय द्विवेदी सर, मैं भी आपको भी, आप दोनों सर को मैं सादर चरण स्पर्श भी करता हूँ और आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। और मेरे लिए खुशी की बात है कि हमारे ही शहर के रहने वाले हैं और हमेशा जब से भी मैं bn mandal viswavidyalay में आया हूँ, तब से मुझे अपने बड़े भाई के रूप में संरक्षण एवं आशीर्वाद देते आ रहे हैं और इतने सीनियर होने के बावजूद कभी एहसास नहीं होने देते हैं कि वो कितने सीनियर हैं और हम लोग अभी कितने नए हैं। और जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले अपने तिवारी सर को बताया, आप लोग तो पूर्व से परिचित हैं ही कि आप हमारे पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति भी रह चुके हैं, हमारे केपी कॉलेज मुरलीगंज के प्रधानाचार्य भी रहे हैं, अंग्रेजी विभाग के विभागाध्यक्ष हैं और मानविकी संकाय के अभी संप्रति संकाय अध्यक्ष भी हैं। और मैं सिर्फ तिवारी सर को बताना चाहता हूं कि सर आपने प्रतिकुलपति के पद को छोड़ने में चंद मिनट का भी समय नहीं लगाया। आज के इस दौर में जबकि छोटे-छोटे पद के लिए, प्रिंसिपल बनने के लिए, हेड बनने के लिए लोग क्या-क्या नहीं करते हैं, आप लोग सभी जानते हैं। उस दौर में आपने इतने बड़े पद को चंद मिनटों में छोड़ करके आप चले आए वही पटना जैसे जगह का। तो ये आपका जो एक, आपकी जो शैक्षणिक ईमानदारी है, ये इसको दर्शाता है कि मेरे लिए गौरव की बात है कि आपको तो मैं पहले कह भी नहीं पाया था। मैं कल मैं जब देखने लगा सबका नाम तो अरे सर का नाम भूल ही गया हूँ। तो मैंने कल जो है वो मैंने नोटिस में शायद आपका नाम में छूट भी गया था हमसे गलती से, तो उसके बाद मैंने आपको फ़ोन किया और आपका नाम मैंने बैनर में दिया। तो मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ कि आप हमारे बीच आए हैं। Professor R K Malik sir और मेरे बड़े भाई, जिनका कि bn mandal viswavidyalay में योगदान के साथ ही मुझे हमेशा, चाहे वो नया कैंपस हो पुराना कैंपस हो, मैंने जितना भी कार्यक्रम आयोजित किया सभी कार्यक्रमों में आपका मुझे सहयोग, मार्गदर्शन एवं आशीर्वाद मिलता रहा है। खास करके जब आप शिक्षा शास्त्र विभाग के प्रोफेसर इंचार्ज थे तो कोरोना काल का वो समय था और आपके मार्गदर्शन में हम लोगों ने उस विभाग में इतने अधिक कार्यक्रम आयोजित किए कि bn mandal viswavidyalay का पूरे देश भर में आप जब भी सोशल मीडिया खोलिएगा तो वहाँ पर आपको bn mandal viswavidyalay, bn mandal viswavidyalay आपको मिलेगा। और आप खास करके शिक्षक संघ के नेता के रूप में आपका, आपकी जो भूमिका है और विशेष रूप से आईक्यूएसी के निदेशक के रूप में आपने जो नैक मूल्यांकन की एक महती जिम्मेवारी को अपने ऊपर स्वीकार किया है, हमारे बड़े भाई और हमारे विश्वविद्यालय के माननीय सीनेट सदस्य प्रोफेसर नरेश सर, मैं आपके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूं। आपकी तो इच्छा थी कि यह कार्यक्रम हमारे बड़े हॉल में हो और मैं भी चाह रहा था, लेकिन हमारे विभाग के दोनों सहयोगी शिक्षक और हमारे जो कर्मी हैं उन लोगों ने थोड़ा कहा कि सर आज पहली बार है तो हम लोग छोटे स्तर पर ही आयोजित कर लेते हैं, तो इसलिए हम लोगों ने इस रूम में आयोजित किया है। मैं आपके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूं और मैं उषा मैडम के प्रति आभारी हूँ, जो कि हमारी मानविकी संकाय की पूर्व संकाय अध्यक्ष हैं और हिंदी विभाग की विभागाध्यक्षा हैं। आपका भी हमेशा मुझे एक मातृवत स्नेह आशीर्वाद हमेशा मिलता रहा है। और आप तमाम लोग जितने लोग आए हैं, सबों का नाम लेने में थोड़ा समय लग जाएगा, इसलिए मैं आप सबों के प्रति यथायोग्य आप सबों का अभिवादन करता हूँ। लेकिन मैं एक लोगों का अगर एक व्यक्ति का नाम नहीं लूँ तो वो वो उचित नहीं होगा, इसलिए मैं एक व्यक्ति को ज़रूर नाम लेना चाहूँगा जो कि हमारे डायरेक्ट शिक्षक हैं, इस सभा में मौजूद हैं, वो हैं doctor S P Singh sir, जिनसे मैंने बीएड की कक्षाओं में पढ़ा है। तो मैं उनके प्रति ज़रूर उनके प्रति आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। जी, बीएड भी मैंने किया है और मैंने सर से पढ़ा भी है, इसलिए मैं उनके प्रति ज़रूर आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। और सर आज कार्यक्रम में आए हैं, मेरा बहुत ही ज़्यादा उत्साहवर्धन हुआ है, मैं आपके प्रति सर आभारी हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सबों का स्वागत करता हूँ और ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं सबसे पहले एसपी सिंह सर से ही अनुरोध करूँगा, सर आप चंद मिनटों में हमारा मार्गदर्शन करें। एसपी सिंह सर। अच्छा, स्वागत के लिए कुछ ही भी भुला गए बोलने के चक्कर में। <laughs> तो मैं सबसे पहले ज्ञानंजय द्विवेदी सर से अनुरोध करूँगा कि हमारे आज के कार्यक्रम के मुख्य वक्ता जो कि हमारे पटना विश्वविद्यालय से आए हैं, एन पी तिवारी सर, उनका अंगवस्त्रम और सर ये भी दीजिए, इससे स्वागत करेंगे। विनय जी किधर भाग गए? और मैं विनय सर से अनुरोध करूँगा कि हमारे पूर्व कुलपति महोदय ज्ञानंजय द्विवेदी सर का स्वागत करेंगे। ऋषभ जी जल्दी जल्दी सबको दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद सर। और विनय सर और ऋषभ जी दोनों हमारे मलिक सर का आगे किधरों साइड थोड़ा कम जगह है, कोई बात नहीं।
हम लोग का स्वागत करना कोई जरूरी नहीं
नहीं नहीं, आज मलिक सर का स्वागत करेंगे। और नरेश भैया का, नरेश भैया के नहीं नहीं भैया दो मिनट भैया, दो मिनट भैया, ज़्यादा समय नहीं लगेगा भैया, दो मिनट भैया, फोटो था ले लीजिए। नरेश भैया का स्वागत करेंगे विनय सर, और हमारे उषा मैडम का भी विनय सर स्वागत करेंगे। और थोड़ा समय कम है, लेकिन मैं चाहूँगा कि जरूर हमारे एसपी सिंह सर का जरूर स्वागत हो भाई, और लोग हो चाहे नहीं, तो, तो सर का स्वागत करें।
नहीं नहीं समय कम नहीं है।
और ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं एसपी सिंह सर से अनुरोध करूँगा कि अपनी बात रखें।
इस विशेष विषय पर नरेश सर का, पूर्व विभागा, पूर्व विश्वविद्यालय कुलपति महोदय ज्ञानांजय सर का, professor in charge Malik sir, पूर्व प्रोफेसर इंचार्ज नरेश सर, पूर्व मानविकी संकायाध्यक्ष उषा मैम, सुधांशु जी, बीएड विभागाध्यक्ष सुशील सर और समस्त शिक्षकों का इस कार्यक्रम में स्वागत है। और हम लोग तो आए थे नैक की मीटिंग के लिए और इस सभा में आने का अवसर मिला, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। और जैसा कि विषय है, सर गागर में सागर भरने के लिए मौजूद हैं, लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर नैतिक मूल्य नहीं हैं तो हम मनुष्य नहीं हैं। अंग्रेज़ी में एक कहावत है, मैन इज़ सोशल एनिमल. तो हम एनिमल हैं तब तक जब तक हमारे अंदर कोई भी नैतिक मूल्य या मानवीय मूल्य नहीं है। और वह जानवर केवल एनिमल हमसे इसीलिए हट जाता है कि हम मूल्यवान हैं, अपने विवेक से सोच सकते हैं और कोई भी निर्णय लेने के पहले यह सोचते हैं कि दोनों पक्ष किस प्रकार से प्रभावित हो रहे हैं, क्या हमारी बातों का, क्या हमारे रहन सहन, आचार विचार का प्रभाव इस समाज पर पड़ता है। और हम समस्त यहाँ पर उपस्थित लोग अधिकतर शिक्षक हैं, तो इसलिए हमारी जवाबदेही और बढ़ जाती है कि शिक्षक जो है वह समाज का अभिन्न अंग है और नए समाज का निर्माण कहीं ना कहीं शिक्षकों के बिना संभव नहीं है। शिक्षक को देख करके ही छात्र अनवरत कुछ सीखना चाहते हैं, उनके जैसा बनना चाहते हैं और धीरे-धीरे निरंतर उनका विकास होता रहता है। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देना चाहूँगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और अब मैं आदरणीय उषा मैडम से अनुरोध करूँगा कि आप अपने विचार व्यक्त करें।
धन्यवाद सुधांशु जी। आदरणीय प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी जी, जो हमारे मुख्य वक्ता हैं आज के इस आयोजन के, पटना विश्वविद्यालय से आए हैं इस ठंड के मौसम में भी, इस उम्र में, तो इनके लिए ज़रूर गर्मजोशी के साथ एक बार तालियों से हम स्वागत कर लें। और सर से मेरी मुलाकात कई बार हुई है टीपी कॉलेज में भी और वेबिनार में भी, हमने बहुत सुना है सर को। और अचानक से कल सुधांशु जी ने जब इनका नाम लिया तो मैं सोचने लगी कि उसमें कई दो तीन थे ऐसे जो कि बराबर आते थे, तो चेहरा कैसा है। <laughs> तो फिर अभी जब मैं आमने सामने हुई तो मुझे सब कुछ ध्यान में आ गया। तो सर आप इतनी दूर से आए हैं, आदरणीय हैं। आ, साथ ही बगल में बैठे आ, हमारे विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति, दर्शन शास्त्र के विभागाध्यक्ष पूर्व में थे और पूर्व मानविकी संकायाध्यक्ष, इनके बाद मुझे ही वह जवाबदेही मिली थी। और मैं सर के पास गई और मैंने कहा इनसे खुलकर कि सर मुझे कुछ भी एबीसी नहीं पता कि संकायाध्यक्ष को क्या-क्या करना होता है, ईमानदारी के साथ। आपने बहुत बढ़िया से चार वर्षों तक निभाया है इस पद को और काम किया है, तो आप मुझे बताएँ, मार्गदर्शन दें। और आप माने कल्पना नहीं करेंगे कि सर के पास जितने रेगुलेशन थे 2019 का, ये दो ये 2000 कब से, 9 से ना, दो 2009 से, उसके पूर्व का 2004 का जो भी था रिसर्च से संबंधित जितने इनके पास बही खाते थे सब लेकर के लाकर दूसरे दिन मुझे इन्होंने दे दिया, कहा कि आप इसको पढ़िए और देखिए, सब बातें समझ में आ जाएंगी। और जब जब हमें आवश्यकता महसूस हुई तो मैं इनसे डिस्कस फ़ोन पर भी करती थी। अपने एक बार ये अपने गांव में थे, पहली संचिका मेरे पास आई थी, तो मुझे लगा कि कैसे इसको मैं तैयार करूं, कैसे लिखूं, तो मैंने <laughs> फ़ोन कर दिया कुलपति को। लोग वैसे <laughs> नहीं तुरंत फ़ोन लगा दिया करते हैं, लेकिन मैंने दुस्साहस किया और सर गांव में थे, वहाँ से इन्होंने मुझे बताया कि उसको कैसे लिखना है, कैसे अपनी बात को उसमें आप रखेंगे। तो सर का मार्गदर्शन हमेशा मिला है और मुझे उम्मीद है आगे भी मिलता रहेगा, जो एक संबंध बना है सर। और साथ ही बैठे हैं अभी संप्रति <laughs> संकायाध्यक्ष, मानविकी संकायाध्यक्ष हैं, अंग्रेजी विभाग के विभागाध्यक्ष हैं और इनके साथ I Q A C के डायरेक्टर हैं प्रोफेसर नरेश कुमार हैं और सर हैं अंग्रेजी विभाग के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर राजीव कुमार मलिक जी हैं। आप लोगों ने सुना सुधांशु जी से कि इन्होंने कैसे ही प्रो, कैसे प्रोवीसी पद का एक मिनट में इन्होंने रिज़ाइन करके वहाँ से चले आए अपने विभाग में। तो ये बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा चरित्र है यह। और मैं हमेशा उदाहरण के तौर पर इनकी बातों को रखा करती हूँ अक्सर। और हमारे प्रोफेसर नरेश कुमार जो I Q A C के डायरेक्टर हैं, साथ ही साथ रसायन शास्त्र विभाग में हैं, प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं। हमेशा माने उसे क्या कहें, वो गतिशील ही रहते हैं और इनसे बहुत प्रेरणा मिलती है कि जब ये विश्वविद्यालय के लिए इतना करते हैं तो मुझे भी जब कहीं अवसर मिले तो काम करना चाहिए, क्योंकि जब हम सेवा में हैं तभी तक हम यहाँ रह सकते हैं, काम कर सकते हैं। फिर तो लोग दूसरी दुनिया में चला जाता है, वहाँ से चाह कर भी नहीं आएगा विश्वविद्यालय काम करने के लिए। तो और साथ ही सुधांशु जी जो इतनी कम उम्र में, एक पीढ़ी का गैप है करीब करीब हम लोगों में, दोनों में, और इतनी कम उम्र में इन्होंने इतनी ऊंचाई प्राप्त की है और ईश्वर से प्रार्थना है और भी आगे बढ़ते रहें। और साथ ही एसपी सिंह जी हैं जो बीएड में हैं, शिक्षा शास्त्र में ना सर, और साथ बैठे हुए हमारे सभी प्राध्यापकगण, शोधार्थी, छात्र। आज का जो विषय है मानव जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व।
बहुत ही सारगर्भित है और इस पर इस तरह से चर्चा परिचर्चा होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस पर विस्तार से सर प्रकाश डालेंगे। दोनों सर हमारे सामने हैं, मानवीय संकाय अध्यक्ष भी हैं, ये प्रकाश डालेंगे। मैं संक्षेप में दो चार बातें करना चाहूँगी कि अभी का जो परिवेश है, अभी हम सकारात्मक कम सोचते हैं, नकारात्मक अधिक सोचते हैं, जिस वजह से नैतिक मूल्य क्या हमारा है हम नहीं समझ पाते हैं, बच्चे नहीं समझ पाते कि क्या सही है क्या गलत। गलत से ही यदि हमें कोई उपलब्धि मिल रही है तो बच्चे उसी पर चल के उपलब्धि प्राप्त करना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ कम समय में उपलब्धि वे प्राप्त कर लेते हैं, भले उसका उसकी उम्र आगे कम हो। अब देखिए, जैसे मैं विभाग में बैठी रहती हूँ और बहुत सारे कुछ ऐसे छात्र हैं जिनके जिनका जिनकी उपस्थिति कम रहती है और आते हैं, बड़े ही ठसक में आते हैं और अचानक हेड से ही पूछते हैं कि मैडम <clears throat> सो मेरा भाई है, उसकी तबीयत ख़राब है, मैं यहाँ नहीं पढ़ता, मेरा भाई पढ़ता है और उसकी तबीयत ख़राब है, सीआईए की जो परीक्षा है उसे मैं बैठकर परीक्षा दे दूँ। तो आप बताइए कि क्या नैतिक मूल्य बचा है जब बच्चे ये नहीं समझ पाते। और कोई बहुत छोटे बच्चे नहीं है, तीन चार साल के नहीं है, निश्चित रूप से सत्रह अठारह के पार के बच्चे हैं, और वे ये नहीं समझते हैं कि परीक्षा का अर्थ क्या होता है। और पढ़ाई के क्षेत्र में मैं यही कहती हूँ कि हाँ, भाई बीमार है, उसके हिस्से का खाना बचा है, तुम दोनों प्लेट खाना खाओगे एक बार बैठ करके, तब उसे लगता है कि नहीं शायद मैंने गलत कहा। मैंने उसे यह भी नहीं पता कि हम अपनी बात को कहाँ कैसे जाकर प्रस्तुत करें। तो आवश्यकता इस बात की, क्योंकि माहौल में नकारात्मक बातें अधिक होती हैं, लोग कहते हैं अरे वो नहीं गया तब भी पास कर गया, वो गया उसे कुछ नहीं आता था तब भी फर्स्ट क्लास आ गया। तो ये नकारात्मक बातें हैं और ये समाज में व्याप्त हो गई हैं। तो हमें तो हमें जो सकारात्मक बातें हैं उस पर अधिक चर्चा करनी चाहिए। जैसे कि उदाहरण के तौर पर हमेशा कहते हैं कि आधा गिलास पानी है तो कहेंगे आधा खाली है, तो आधा खाली पर ध्यान न देकर आधा भरा जो है, जो नरेश बाबू हमेशा कहा करते हैं कि जो हमारे पास संसाधन है, जितनी क्षमता है, हम उस काम में लगे रहे। तो हमें यह इसलिए अच्छा लगता है कि ये सकारात्मक सोच है और हमें उस लाइन पर जाना चाहिए। अब मानव जीवन, अभी एसपी सिंह जी ने बिल्कुल स्पष्ट किया कि मनुष्य भी जानवर ही है, जानवर की श्रेणी में आता है, लेकिन उससे भिन्न कैसे है? तो उसके पास नैतिक मूल्य है। यदि यह नैतिक मूल्य ना हो, क्योंकि प्रकृति ने तो सबको बनाया है, सभी जीवों को बनाया है, जो छोटे जीव हैं, बड़े जीव हैं, हम ये मनुष्य जो है सबसे विकसित प्राणी है और इसके पास दिमाग है सबसे अधिक। अब जानवर यदि उच्चारण शब्दों का करता है, शब्द ने वर्ण का, तो एक ही कुत्ता भौं करेगा, चिड़िया ची करेगी, तोता टै करेगा, लेकिन मनुष्य इन सारे वर्णों का संग्रह करके शब्द बना करके वाक्य बनाकर और वो सदियों से इस ये अनुसंधान नहीं किया है, स्वतः धीरे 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 वह प्रकृति से उसे आत्मसात किया है और वह इतना विवेकशील है। जब हम यहाँ तक पहुँचे, आप सोचिए कि आदिम मनुष्य कैसा था, किस तरह रहा करता था, इतिहास पढ़े होंगे ना भी बचपन में जरूर पढ़े होंगे, और उससे लेकर के आज तक वह कितना विकास किया है। तो मनुष्य ने ही ना किया है। मनुष्य को पंख नहीं है फिर भी वह आकाश में उड़ता है वायुयान के माध्यम से। तो मनुष्य के पास बहुत मेधा है, बहुत ऊर्जा है, बशर्ते जरूरत है उसे सकारात्मक कार्यों में लगाने की और सकारात्मक सोच की। जब आप अच्छा सोचेंगे तभी आप अच्छा लिख सकते हैं। लोंजाइनस ने कहा भी है कि जिनकी आत्मा पवित्र होगी, महान होगी, वही महान काव्य का रचयिता हो सकता है। तो पहले अपने आप को की आत्मा को पवित्र करना है, सोच को पवित्र करना है, मानसिक जो विकृतियां हैं, जो चारों तरफ जो नकारात्मक सोचें हैं, इसे निकालना है, तब हम उस लाइन पर जाएंगे। और ये व्यावहारिक बातें हैं और व्यावहारिक कार्यकलाप से ही आ, ये सारी बातें आती हैं। अब नैतिक मूल्य क्या है, अब इसको यदि हम डिफाइन करने लगेंगे और एक डिमार्केशन देंगे तो वो मुश्किल हो जाएगा। बस अपने आप में हम सच्चाई लाएं, ईमानदारी लाएं, वफादारी लाएं, प्रेम लाएं, सौहार्द लाएं, सहयोग की भावना लाएं, सहभागिता लाएं, यही है नैतिक मूल्य। और इस पर हम आगे की ओर चलें व्यवहारिक जीवन में। इसे यदि हम आत्मसात कर लेते हैं तो हमें जो भी उपलब्धि मिलेगी वह उपलब्धि दीर्घजीवी होगी। वह उपलब्धि ऐसा नहीं है कि उसकी आयु बीच में समाप्त हो जाएगी। जैसे तैसे हम प्राप्त करते हैं तो डर लगा रहता है कि पता नहीं कहीं फिर से इसका भंडाफोड़ हुआ और जांच कमेटी <laughs> बैठे यदि यूनिवर्सिटी लेवल पर, तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। इसलिए हमेशा हमें सोचना चाहिए कि अपना जो नैतिक मूल्य है, ये जो अच्छी बातें हैं वही नैतिक मूल्य के अंतर्गत आती है। हमारे आचरण, व्यवहार, बड़ों से बर्ताव आदि आदि, इन्हें हम आत्मसात करें और इस रास्ते पर हम आगे बढ़ें। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम, आपके इस प्रेरणादायी वक्तव्य के लिए हम आभारी हैं। और निश्चित रूप से आपने मानव निर्माण की ओर जो इशारा किया है, आज उसकी बहुत ही ज़रूरत है। और मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे मंच पे जितने लोग हैं उनमें से सभी मानविकी संकाय के हैं, लेकिन हमारे एक हमारे विशिष्ट अतिथि महोदय जो कि विज्ञान संकाय के हैं, तो और दर्शन और विज्ञान का दोनों का एक समन्वय बहुत ही ज़रूरी है और ख़ास करके जिस गतिशीलता की बात हो रही है तो कोई भी मूल्य, कोई भी ज्ञान जब तक गतिशील नहीं होगा, वो क्रिया में नहीं उतरेगा, तब उसका कोई महत्व नहीं है। कहा गया है हमारे दर्शन में कि ज्ञानंग भारंग क्रिया बिना, तो हमेशा क्रियाशील रहते हैं हमारे बड़े भाई और रसायन शास्त्र विभाग के प्राध्यापक और सबसे अभी जो बड़ी जिम्मेवारी इन्होंने संभाली है, हमारे आईक्यूएसी के निदेशक भी हैं प्रोफेसर नरेश सर। मैं आपको आदर के साथ आमंत्रित करता हूँ, नरेश बाबू।
चलिए धन्यवाद <clears throat> सुधांशु बाबू। आज मेरा सौभाग्य है कि दर्शन शास्त्र विभाग में हमारे विश्वविद्यालय के बहुत ही महत्वपूर्ण हस्ती यहाँ उपस्थित हैं और इस कार्यक्रम में उपस्थित हमारे पूर्व कुलपति प्रोफेसर ज्ञानंजय द्विवेदी साहब, हमारे विश्वविद्यालय में पटना से इस ठंड में आ करके हम लोग के बीच एक वक्ता के तौर पर उपस्थित हैं प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी साहब, हमारे विश्वविद्यालय के ह्यूमैनिटीज के डीन प्रोफेसर आर के मलिक साहब, हमारे बीच उपस्थित हैं हिंदी विभाग के विभागाध्यक्षा प्रोफेसर उषा सिन्हा मैडम, और इस मंच पर मंच को संचालित कर रहे सुधांशु शेखर जी, विनय जी, ऋषभ जी, और हमारे उस कैंपस से एजुकेशन डिपार्टमेंट से यहाँ आए हुए एमएड के एसोसिएट प्रोफेसर हैं हमारे एसपी सिंह साहब, और बीएड के हेड हैं सुशील कुमार जी। हमारे बीच उपस्थित हमारे विश्वविद्यालय के बहुत ही कर्मठ और विद्वान शिक्षक शिक्षिकागण, छात्र छात्राओं, आज जिसके लिए हम यहाँ बैठे हुए हैं, कल दिन ही में ही हमको ये सूचना दी गई थी सुधांशु बाबू से कि एक बार वहाँ आना है। आज हम लोग की बैठक होनी है, हो सकता है वहाँ लोग पहुँच गए होंगे। दो टीचर हमारे साथ यहाँ हैं, यहाँ भी पूजा जी हैं, पांडे जी हैं, सब आदमी को चलना है वहाँ। लेकिन सुधांशु जी बोले कि जो आपसे कम समय लेंगे, आप आएंगे अच्छा लगेगा। तो हमको ये होता क्या है, चूँकि आईक्यूएसी के हम डायरेक्टर भी हैं, तो हमको लगता है ये सब गतिविधि जो है सो विश्वविद्यालय में होता रहे तो ये जीवंत दिखता है।
एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन को इसी के जैसे होना चाहिए। हमेशा किसी न किसी टॉपिक पर बड़े बड़े लोगों से, विद्वान आदमी से हमारे छात्रों को कुछ न कुछ सीखने का मौका मिलता है। तो लगता है कि हम लोग को के लिए या सरकार जो विश्वविद्यालय की स्थापना की है उसका औचित्य क्या है, उस आइए उसके औचित्य को समझने का मौका मिलता है। हमारे बीच हमने हमने <laughs> सब लोग आए। आ, आ, हमारे पूर्व कुलपति रहे हैं द्विवेदी सर, और काफ़ी हम लोग कुलपति रहे हैं, लेकिन हम लोग छोटे भाई बड़े भाई के जैसे हम लोगों का रिश्ता रहा है। और मुझे लगता है कि जिस तरीक़ा से ने हम लोग यहाँ एक शिक्षक के रूप में या पदाधिकारी के तौर पर कुलपति रहे हैं, हम लोग वहाँ टीचर के रूप में थे, कभी यह एहसास होने का मौका इन्होंने नहीं दिया कि हम लोग आपस में थोड़ा सा भी कोई गैप है। तो इसीलिए मैं नरेश बाबू और द्विवेदी सर का मैं अपने कैंपस में, नॉर्थ कैंपस में जो है सो स्वागत करता हूँ। आईक्यूएसी डायरेक्टर के तौर पर मैं उम्मीद करता हूँ कि सर आप जब कभी भी सुधांशु जी या और कोई शिक्षक या हम ही लोग को आवश्यकता पड़े तो आप सर हमेशा उपलब्ध रहें और हम लोग से जो बन पाएगा जो है सो हम लोग आपको बुलाते रहें, सीखते रहेंगे। ऐसे सर से मेरा ऐसा रिलेशन है कि हमको ह्यूमैनिटीज़ का मैडम जैसे बता रही थी कि आज तक ह्यूमैनिटीज़ के लिए हमको कभी कुछ सोचना, कोई काम रहता है ह्यूमैनिटीज़ से संबंधित तो हम अपनी सारी जवाबदेही सर को दे देते हैं। <laughs> और सर भी कभी ये नहीं कहते कि हमको क्यों दे रहे हैं, ये भी क्वेश्चन नहीं उठता, इसलिए मुझे अच्छा भी लगता है कि सर कहते हैं कि अच्छा ये काम मैं करवा देता हूँ आपका। तो अच्छा लगा कि एक सपोर्ट करना है और सपोर्ट करने में कभी पीछे नहीं रहे। आज का जो विषय है कि मानव जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व, हम लोग सुनेंगे अपने विद्वान वक्तागण से। लेकिन मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि नैतिकता जो है वो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बड़ा है और शायद आज के डेट में जो है सो उस पर ज़्यादा आज प्रासंगिक हो गया उस शब्द की व्याख्या करने के। ये नैतिक मूल्य जो है सो धीरे धीरे लगता है कि हम लोगों के मानव जीवन से इसका ह्रास हो रहा है हर एक क्षेत्र में। राजनीति में तो ह्रास हो चुका है, लेकिन शिक्षक एक एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में अभी भी बहुत कुछ बचा हुआ है।
अभी एक टीचर आते हैं सीनियर, तो देखते हैं कि सर जितने भी जूनियर हैं उन सारे के सारे खड़े हो जाते हैं। जाते जाते आप स्टूडेंट मिल जाए कहीं रोड पर, स्टेशन पर, आप देखिए कि उनका क्या जो है सो ये है, तो उनको लगता है कि लेकिन हम लोग के बीच अभी भी नैतिक मूल्य जो है सो हम लोग के बीच एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में है और टीचर में है। अभी मैडम बता रही थी कि ऐसा कुछ ना करें कि कल जांच कमेटी बैठ जाए, तो नैतिकता हम लोग के साथ है, इसलिए उसे डरने की बात नहीं है। <laughs> डरना नहीं है, हम लोग नैतिकता के साथ हैं। और नैतिक शब्द अपने आप में बहुत बड़ा शब्द है, जो नीतिगत है उसी पर चलना है। मैं जब पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री लिया था तो एक कॉलेज में मुझे कहा गया कि आप प्रधानाचार्य के पद पर कार्य करेंगे। मुझे लगा कि उसमें महावीर बाबू हुआ करते थे, यहाँ प्रधानाचार्य। अब मैं अपने को देखता हूँ तो शर्म भी आती थी और खुशी भी भीतर से होती, गुदगुदी भी लगती थी। लेकिन हमारे एक शिक्षक थे बाबा बटेशनाथ झा, वो आए हुए थे प्रैक्टिकल लेने के लिए टीपी कॉलेज में। उनसे जब मिलने गया तो कहा कि तुमको कुछ नहीं करना है, मेरे पास एक किताब है, मैं तुमको दे देता हूँ, अपने लिए खरीदा। आप पटना से ही आए हुए थे, जो यूनिवर्सिटी एक्ट की किताब है, कहा इसे बाहर तुम मत जाना, यही तुम्हारा संविधान है, यही तुम्हारे लिए जो है सो ये बाइबिल है, यही गीता है, यही कुरान है, इसे बाहर मत जाना। और मैं नौ साल वहाँ रहा। नौ साल के बाद मेरी नियुक्ति जो है यूनिवर्सिटी सर्विस कमीशन से हो गई, एमएलटी कॉलेज सहरसा। मुझे लगा कि इस किताब को पढ़ के हम कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये जो नीतिगत कोई बात होती है तो नीतिगत बात जो है सो वह एक एस्टेब्लिश्ड है, वह टेस्टेड है और उसको हम लोग को फॉलो करना चाहिए। ये मूल्य जो है ये तो घटता बढ़ता है। मैं, मैं फिलोसफी या जो हिंदी के दृष्टिकोण से मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एक साइंस के छात्र के नाते मैं समझता हूँ कि मूल्य जो है वह घटता बढ़ता है, किसी भी पदार्थ का मूल्य घटता बढ़ता है, लेकिन नैतिकता जो है वह अंतरात्मा की आवाज़ है, वह घटता बढ़ता नहीं है, वह घटता बढ़ता नहीं है। मूल्य तो घटता बढ़ता है। और आज के डेट में मुझे लगता है कि मानव जीवन में जो नैतिक मूल्य की चर्चा जिसके लिए हमारे वक्तागण यहाँ आए हुए हैं सुनने सुनाने के लिए, मैं समझता हूँ कि यदि नैतिक मूल्य हम लोगों के मानव जीवन से उठ जाए तो फिर जैसा हमारे पूर्व के वक्ता कह रहे थे कि हम लोगों में और जानवर में कोई अंतर नहीं है। बेसिकली हम लोग भी एनिमले हैं, हम लोग जो है सो एनिमल से ऊपर दर्जा इसलिए लिए हुए हैं कि हम लोग जो है सो सोशल एनिमल हैं, या हम लोग जो है सो स्मार्ट एनिमल हैं।
यदि हम लोग के बीच से नैतिक मूल्य हट जाए तो हम लोग के बीच में कोई अंतर नहीं रह जाएगा। इसीलिए यदि यदि समाज में आप बेहतर समाज की स्थापना करना चाहते हैं, मानव मूल्य को स्थापित करना चाहते हैं, तो नैतिकता को छोड़ करके हम लोग मानव मूल्य की स्थापना नहीं कर सकते हैं। हम लोग के बीच छोटा बच्चा यदि आता है और वो बच्चे यदि हम लोग के से बात करता है तो हम लोग कहते हैं कि कैसा माँ बाप है, कैसा बेहतर संस्कार दिया है। हम लोग उनके माध्यम से उनके माता पिता तक पहुंचते हैं। और यदि बात ठीक से नहीं करे तो फिर हम लोग कहते हैं कैसा माँ बाप है, क्या संस्कार दिया है, क्या नैतिकता सिखाया इसको। तो एक क्रमशः ये जो है सो ट्रांसफर हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह। लेकिन इस तरीका से हम लोग की जो हम लोग यहाँ हैं आज, मुझे लगता है कि हम लोग को नैतिक मूल्य के साथ ही मानव जीवन यदि हम लोग जीना चाहते हैं तो नैतिकता के साथ ही आगे हम लोग बढ़ सकते हैं, एक बेहतर मूल्य स्थापित कर सकते हैं, जो लगे कि हम लोग के मानव होने का जो है सो एक बेहतर एग्जाम्पल हम लोग सेट कर सकते हैं कि मानव को कैसा होना चाहिए। खास करके एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में। एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में जब आप आएंगे तो आप दूसरी जगह से देखेंगे अलग। अभी भी मैं कहता हूं कि आप ब्लॉक चले जाइए, हॉस्पिटल चले जाइए, और वो गेट पर यदि इन करेंगे तो वहाँ देखिए कि वहाँ जो है सो एक पर एक अच्छे अच्छे आदमी जो है सो खड़ा है और वह केवल आपसे बात करना चाहता है कि आपको काम क्या कराना है। लेकिन आप यूनिवर्सिटी आएंगे तो इससे इतर पाएंगे। आप किसी टीचर से बात करते हैं, टीचर देखिए कैसे कितने अच्छे तरीके से अपने बच्चों को बताते हैं कि बेटा काम क्या है तुमको, तुम यहाँ लो, यहाँ बात करो, यहाँ बात करो, यहाँ बात करो, उस ऑफिस में चल, इस ऑफिस में अपना काम करा लो। अभी भी हम लोग के यहाँ है और आवश्यकता है कि इसको आगे बढ़ाने का, इसको बेहतर करने का। हम लोग के बीच अभी बहुत हरास नहीं हुआ, हम लोग हैं अभी बेहतर जगह पर, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये और ऊपर जाए, हम लोग का नैतिक मूल्य जो है वह इतना बेहतर हो कि हम लोग की छवि जो है, हम लोग का जो एक शिक्षक होने का जो महत्व है वो हम लोग गौरवान्वित महसूस करें अपने आप पर, अपने शिक्षकों पर, अपने छात्रों पर। एक संस्कार हम लोग अपने बच्चों में दें कि लोग को लगे कि वह एक बेहतर इंस्टीट्यूशन का बच्चा है। तो इस प्रकार से हम लोग मानव जीवन में इसका महत्व एक लाइन में हम कह सकते हैं कि इसके बिना हम लोग मानव मूल्य को स्थापित नहीं कर सकते हैं। यदि बेहतर जिंदगी जीना है, बेहतर जीवन पाना है तो नैतिक मूल्य को स्थापित करना पड़ेगा, जो हम लोग के संस्कार में नीचे से आया। कई महाभारत हो, गीता हो, बाइबिल हो, कुरान हो, सबों ने इसी चीज़ पर ज़्यादा जोर दिया है कि कैसे हम अप मानव नैतिक मूल्य को स्थापित करें।
तो इस दृष्टिकोण से हम अपने वक्ता को सुनेंगे और मैं सुधांशु जी को धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने जो है सो मुझे मौका दिया बोलने का, फिलोसफी में आने का। और इसी के साथ मैं अपने गुरुजन और हम अपने पूर्व कुलपति महोदय का जो है स्वागत करते हुए मैंने उनके प्रति आभार व्यक्त करते हैं कि आप इतना समय निकाल करके हम लोग के बीच आए, हमारे शिक्षकों और छात्रों को जो है सो बेहतर ज्ञान देने का आपने कार्य किया। बहुत बहुत आभार सर। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपके प्रेरणादायी उद्बोधन के लिए। और आपने बिल्कुल सही कहा कि बिना नैतिक मूल्य के मानव जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। और अगर हमें अपने शिक्षण संस्थान को, अपने समाज को, अपने राष्ट्र को और पूरी दुनिया को बेहतर बनाना है तो हमें नैतिक मूल्यों को अपने जीवन में आत्मसात करना ही पड़ेगा। तो मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ और अगले वक्ता के रूप में मैं professor R K Malik sir को आमंत्रित करना चाहता हूँ, जो कि नैतिक मूल्य को आचरण में उतारने वाले, जैसा हमने आपको उदाहरण दिया, एक उदाहरण के रूप में हमारे बीच हैं। तो मैं सर आदर के साथ आपको आमंत्रित करता हूँ, प्रोफेसर मलिक सर।
सबसे पहले मैं प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी जी को नमन करता हूँ। जैसा कि उन्होंने कहा कि इनकी उम्र बहत्तर वर्ष हो गई है। बहत्तर वर्ष में भी पटना से छः बजे सुबह, छः बजे का मतलब है चार बजे सुबह उठना और छः बजे निकल जाना, तो ये सबसे बड़ी नैतिकता यही है। किस चीज़ के लिए कि एक शिक्षण संस्था में चल करके जाना है मुझे और वहाँ अपने छात्रों के बीच, हम लोग तो छात्र ही हैं, अपने छात्रों के बीच जा कर के कुछ कुछ बातें, कुछ सकारात्मक बातें अपने छात्रों को मैं दे सकूँ। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, प्रोफेसर ज्ञानंजय प्रसाद द्विवेदी जी को, ये हमारे वाइस चांसलर भी रहे हैं इस विश्वविद्यालय में, हमारे संकायाध्यक्ष भी रहे हैं और एक बड़ा बड़े भाई और छोटे भाई के रूप में, सर के रूप में इन्हें मैं मैं इन्हें हर हमेशा सर कहता हूँ, लेकिन ये हर हमेशा राजीव ही कहते थे जब ये थे। तो एक बड़े भाई के रूप में एक छोटे भाई को सम्मान के साथ देखना, इससे बड़ी नैतिकता और कुछ नहीं हो सकती। मैं प्रोफेसर उषा मैडम को के बारे में मैं बहुत कुछ नहीं कह सकता, मैं बहुत कुछ इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि ये साक्षात करुणा की देवी हैं। नहीं नहीं, मैं भी अपने आप को बहुत सिंपल आदमी मानता हूँ, लेकिन मैं अपने से भी सिंपलर मैडम को मानता हूँ। मैडम हैं, इससे बड़ी नैतिकता और कुछ नहीं हो सकती। <clears throat> नरेश जी हैं, प्रोफेसर हैं, एक्शन में रहते हैं और एक शिक्षक के लिए एक्टिव रहना इससे बड़ी नैतिकता और कुछ नहीं हो सकती। डॉक्टर सुनील कुमार राणा हैं, ये जब क्लास में क्लास लेते हैं, मैं मैंने देखा है अपनी आँखों से, तो ये इधर उधर नहीं देखते हैं, सामने छात्रों के बीच, छात्रों को ही संबोधित करते रहते हैं। इससे बड़ी भी नैतिकता कुछ नहीं हो सकती। सुशील जी बीएड के हेड हैं, अपनी कुर्सी पर बैठे रहते हैं। मैं प्रोफेसर इंचार्ज हूँ, संयोग से या सौभाग्य से प्रोफेसर इंचार्ज हूँ, ये कुर्सी से उठ जाते हैं, ये काम करते रहते हैं, इमीडिएट काम को छोड़ देते हैं, उठ जाते हैं। डॉक्टर एसपी सिंह साहब हैं, सबको उठ जाते हैं। इससे बड़ी नैतिकता और क्या होगी? नैतिकता, नैतिक शब्द ही अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स शब्द है। ये समय के साथ बदलते रहा है, बदलते रहेगा। जैसा कि प्रोफेसर नरेश ने कहा कि मूल्य घटता बढ़ता है, लेकिन नैतिकता एक ऐसा कॉम्प्लेक्स शब्द है जो अपनी जगह पर स्थूल ही है, अपनी जगह पर ही रखी हुई। नैतिकता, हम आदमी हैं, जानवर से भिन्न हैं, इसलिए कि नैतिकता हम मुझमें है, मतलब हम लोगों में है। एक छोटी सी, अपनी बड़ाई नहीं करूंगा, लेकिन छोटी सी बात है, जब मैं प्रो प्रो वाइस चांसलर हुआ करता था पाटलिपुत्र में, तो कुछ नेतागण, शिक्षक नेतागण आए, उन्होंने कहा कि यदि आप ऐसा करेंगे तो आप जेल चले जाएंगे, आप ऐसा करेंगे तो आपको आ, नोटिस यूनिवर्सिटी से आ जाएगी, आप ऐसा करेंगे तो हम लोग कोर्ट में चले जाएंगे। तो मैंने उनसे कहा कि भारत देश संविधान के अनुसार चलता है, लेकिन मैं शिक्षक होने के नाते, एक पदाधिकारी होने के नाते मेरे लिए यूनिवर्सिटी एक्ट ही मेरा संविधान है, मैं इसी के अनुसार चलूँगा। ये आपका प्रेरोगेटिव है कि आप कोर्ट जाएं, नोटिस भेजवाएं, जेल भेजवाएं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मेरी नैतिकता, मैंने अभी भी मुझे ये याद है, लेकिन मेरी नैतिकता यही कहती है कि मैं इसी के अनुसार चलूं। खैर, तो हम लोग यहाँ तो आए हुए हैं प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी जी को सुनने के लिए। ज़्यादा शब्द और क्या कहूँ, नैतिकता बढ़ती रहती है, नैतिकता घटती रहा, हर उम्र में कंसेप्ट प्रिसेप्ट इसका जो है वो डेफिनेशन चेंजेस चेंज करते रहता है, लेकिन जो मुख्य नैतिकता है सम्मान देना, मुख्य नैतिकता है अपने अंतरात्मा की आवाज़ को सुनना। कभी-कभी अंतरात्मा गलत भी हो सकती है, लेकिन यदि उस पर हम विचार करें, यदि उसको हम तर्क के साथ विचार करें, तो वो अंतरात्मा कभी भी मुझे गलत रास्ते पर या गलत काम करने के लिए नहीं कहे। आदमी हूँ या आदमी हैं हम लोग, तो गलती हो जाया करती है, लेकिन उस गलती को यदि हम मान लेते हैं, उस गलती को हम स्वीकार कर लेते हैं, तो इससे बढ़ के फिर नैतिकता नहीं है दूसरी। मेरा अपना जो ये दर्शन के अनुसार नैतिकता क्या, दर्शन शास्त्री एक ऐसा एक ऐसा विषय है या एक ऐसा क्षेत्र है या एक ऐसा लॉ है जो नैतिकता के बारे में हमें शुरू से लेकर के आज तक कंसेप्ट देते हुए आया है। इस कंसेप्ट को समझना में हमारे लिए दुरूह है, एकेडमिक कंसेप्ट को समझना दुरूह है, तो उसी एकेडमिक कंसेप्ट को आ, सरल बनाने के लिए सर हम लोगों के बीच में है। इसी के साथ मैं धन्यवाद करता
बस खत्मे छौ, यही बैठक होते रहते हम सर स्पॉन्सर करबै दर्शन शास्त्र द्वारा स्पॉन्सर बैठक। आ, मैं बहुत बहुत आभारी हूँ मलिक सर का। और अब मैं आमंत्रित करना चाहता हूँ हमारे समकालीन दर्शन शास्त्र के जाने माने दार्शनिक, जो कि हमारे आप लोग को मैं बताना चाहता हूँ जो फिलॉसफी के नहीं हैं, हम लोग की सबसे बड़ी जो संस्था है दर्शन शास्त्र की वो है अखिल भारतीय दर्शन परिषद। और उसका जो सबसे बड़ा पद होता है वो होता है समान अध्यक्ष, जो किसी भी अधिवेशन का हम लोग उसका अध्यक्ष बनाते हैं। और हमारा जो बिहार स्तर पर जो हमारा सबसे मुख्य संगठन है वो है बिहार दर्शन परिषद, दर्शन परिषद बिहार। और उसमें भी जो हमारा सबसे बड़ा पद होता है वो होता है समान अध्यक्ष। किसी कॉन्फ्रेंस का हम लोग किसी बड़े विद्वान को एक अध्यक्ष नियुक्त करते हैं। तो हमारे एन पी तिवारी सर दोनों ही के अध्यक्ष रह चुके हैं, अखिल भारतीय दर्शन परिषद के भी समान अध्यक्ष रहे हैं और बिहार दर्शन परिषद के भी समान अध्यक्ष रहे हैं। और हमारे बिहार दर्शन परिषद का जो सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो कि हम अपने दर्शन के क्षेत्र में काम करने वाले किसी वरिष्ठ दार्शनिक को उनके पूरे जीवन के उपलब्धि के लिए देते हैं, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, उस अवार्ड से भी आप सम्मानित हैं। तो मैं ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आपके श्री चरणों में अपना सादर प्रणाम निवेदित करता हूँ और आपको आमंत्रित करना चाहता हूँ professor N P Tiwari sir. आप समूह से अनुरोध है एक बार तालियों से सर का स्वागत करेंगे।
बैठ
हाँ ठीक है ना ठीक है आराम खड़े होकर थोड़ा बोलने में आदत बनी हुई है ना हम लोगों की क्लासरूम में रहते रहते।
आदरणीय द्विवेदी जी, मलिक जी, नरेश जी, उषा जी एवं सामने बैठे हुए शिक्षक वृंद, छात्र छात्राएँ, मैं सबसे पहले सुधांशु जी को बधाई दूं प्रभारी अध्यक्ष बनने के लिए, क्योंकि इन्होंने मेरी बधाई स्वीकार ही नहीं की मोबाइल पर। <laughs> और तो तो इनकी जो ध्वनि थी, उस ध्वनि ने ही मुझे गतिशील बना दिया। और जब इन्होंने कहा कि सर आपको आना है, तो मुझे आना पड़ा। तो मैं ये समझता हूँ इसका जो है मेरे प्रति जो सद्भावना है, आदर है, वह केवल मधेपुरा में जब यह आया उस समय से नहीं, बल्कि जब भागलपुर में था उस समय से यह हमेशा मेरे साथ लगा रहा है। और उसी आ, जो मैं मेरे मैं इसका जो माने स्नेहवत मैं इसे स्वीकार भी कर लेता हूँ। आज का और जो समय है, समय तो बहुत कम हो गया, क्योंकि कुछ बाधाएं मार्ग में आ गई, जिसके कारण आ, मुझे ये इस विषय पर संक्षेप में बात करनी होगी। तो एक रूपरेखा की तरह ही मैं बात करूंगा। इसलिए ये जो शीर्षक दिया हुआ है, मानव जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व, इसमें तीन प्रमुख शब्द हैं। एक है मानव जीवन, दूसरा है नैतिक मूल्य और तीसरा है महत्व। तो जब हम मानव जीवन को समझ लें तब हम नैतिक मूल्य को भी समझ पाएंगे। मनुष्य की जो परिभाषा दी जाती है, एक ट्रेडिशनल डेफिनेशन जो अरस्तु का है, उन्होंने वह परिभाषा दो तरह से दी मनुष्य की। एक तो तार्किक दृष्टिकोण से दी कि मनुष्य विवेकशील प्राणी है, और दूसरी परिभाषा उन्होंने सामाजिक दृष्टिकोण से दी कि मनुष्य सामाजिक प्राणी है। यदि दोनों परिभाषाओं को जोड़ दिया जाए तो मनुष्य विवेकशील सामाजिक प्राणी है। तो विवेकशीलता मनुष्य में है, इसलिए वह पशु से भिन्न है। मूल स्वभाव हमारा पशुवत ही होता है, हमारे अंदर पशुओं के लक्षण हैं, लेकिन हम सर्वश्रेष्ठ पशु कहलाते हैं, इसलिए कि हमारे पास विवेक है। और जब हम नैतिक मूल्य की बात करते हैं तो नैतिक मूल्य को अपनाने या नहीं अपनाने का संदर्भ जो होगा वह विवेक से ही निर्धारित होता है। तो क्या हमें नैतिक मूल्यों को अपनाना चाहिए, नहीं अपनाना चाहिए, ये हमारा विवेक कहता है। अंतःकरण भी कहता है, क्योंकि नैतिक सिद्धांत हमारे पास कई हैं। यदि उन सारे नैतिक सिद्धांतों को देखा जाए तो उस दृष्टिकोण से नैतिक मूल्य भिन्न भिन्न हो जाते हैं। तो एक तरह से नैतिक मूल्य को हम निरपेक्ष कहें, सापेक्ष कहें, क्योंकि जब वह भिन्न भिन्न हो जाएगा अलग अलग दृष्टिकोण से तो वह निरपेक्ष नहीं हो सकता, सापेक्ष हो जाएगा। अब जैसे सुखवादी दर्शन जो है वह मानता है कि नैतिक मूल्य वही हो सकता है जिसके द्वारा हमें सुख या आनंद की प्राप्ति हो। आज का जो युग है, हर व्यक्ति अपने सुख की तलाश में रहता है, अपने आनंद की तलाश में रहता है, और उस तलाश के लिए हम दूसरों को नहीं देखते, हम सिर्फ अपने आप को देखते हैं, अपने स्वार्थ को देखते हैं, और उस स्वार्थ बस हम जो भी कर्म करते हैं उसका भले ही निजी जीवन में हमें लाभ हो, लेकिन सामाजिक जीवन में उसका कुप्रभाव पड़ता है। उदाहरण के लिए आप पर्यावरण की बात देखें, हमने अपने लिए जंगलों को काटा, नदियों में बांध बनाया, उसका दुष्परिणाम हम भोग रहे हैं। प्रदूषण की समस्या फैली, जलवायु परिवर्तन की समस्या फैली। तो आज के संदर्भ में यह सारी समस्या क्यों आई? तो इसलिए कि हमने नैतिक मूल्यों से हटकर कार्य किया, अपने स्वार्थ के लिए कार्य किया। यदि नैतिक मूल्यों को अपनाते तो अपने स्वार्थ के साथ साथ हम दूसरों के हित में भी काम करते। हमारे यहाँ भारतीय संस्कृति में कहा गया है कि परोपकार करना चाहिए। वह नदियों का उदाहरण दिया जाता है, पेड़ों का उदाहरण दिया जाता है। पेड़ों पर फल लगते हैं, वे अपने लिए नहीं लगाते, दूसरों के लिए लगाते। नदियाँ, नदियों में पानी बहता है, वह दूसरों के लिए ही बहता है, नदी के लिए खुद नहीं है। तो वह वह जो उपमा दी गई है भारतीय संस्कृति के अंतर्गत, वह उपमा हमारे लिए प्रेरणादायक है और वहाँ नैतिक मूल्य का भाव निहित है। तो हमें उस तरह का कर्म करना चाहिए जिससे कि समाज का हित हो, सबका हित हो। हमारे यहाँ कहा जाता है सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, सबके हित के लिए जो काम किया जाए उससे सबका जिससे सबका हित हो, तो सर्वकल्याणवाद की गांधी जी भी इसको में विश्वास करते थे। तो ये एक तो अलग अलग ये यदि हम निरपेक्ष रूप में देखें नैतिक मूल्य को, तो निरपेक्ष रूप में नैतिक मूल्य सर्वकल्याणवाद से परे नहीं हो सकता। वह सर्वभूते हिते रता जो हमारे यहाँ है उसकी ओर ले जाता है। लेकिन हम उस मंत्र को भूल चुके हैं। कहा जाता है कि जो हमारे वैदिक ग्रंथों में, वैदिक ऋचाओं में ये दिया गया है कि वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरा विश्व हमारा परिवार है। यदि पूरा विश्व हमारा परिवार है तो हम सब भाई भाई हैं, हमें एकता होनी चाहिए, हमें सब, हम सब समान हैं, हम हिंसा हम क्यों करें, घृणा क्यों करें। लेकिन आज आप देखते हैं कि घृणा और हिंसा हिंसा की जो मात्रा है वह बढ़ी हुई है, अहिंसा और शांति की मात्रा न्यून हो गई है। तो ऐसी स्थिति में इस नैतिक मूल्य की आवश्यकता है। यदि हम अहिंसक हैं, यदि हम शांति प्रिय हैं, तो हमारे अंदर नैतिक मूल्य है, तो हम हमें उनकी ज़रूरत है, उसकी ज़रूरत है। हमें खुद अपने आप में विश्लेषण करने की ज़रूरत है, आत्मविश्लेषण की ज़रूरत है कि आखिर हम नैतिक मूल्य को का जो क्षरण हमारे जीवन में हुआ है, मानव जीवन में हुआ है, वह क्यों हुआ है, और वह क्यों का कारण यदि हमें मिलता है तो हमें उस कारण को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। बुद्ध ने देखा कि दुख है संसार में, तो उन्होंने उस बारह कारणों की खोज कर ली और दुख के निदान को दिया उन्होंने। तो हमें भी उस तरह से आगे बढ़ना है। आज की पीढ़ी को, खासकर जो नई पीढ़ी है, जो आज की पीढ़ी है, युवा पीढ़ी है, उसको इस बात पर सोचना है, क्योंकि समाज उस जो समाज में वही आगे बढ़ने वाला है। हम लोगों का तो समय चुक गया, हम लोगों को जो करना था कर लिए। अब जो नई पीढ़ी है, जो नए शिक्षक हैं, युवा हैं, विद्यार्थी हैं, इनको ये देखना चाहिए कि आज की जो परिस्थिति है, इस परिस्थिति में किस तरह से हम नैतिक मूल्यों को पुनर्स्थापित करें, और तो वह दृष्टिकोण उसे अपनाना होगा, ये समझना होगा क्या नैतिक मूल्य हर व्यक्ति के लिए एक होगा या परिस्थिति जन्य होगा। हम विशेष परिस्थिति में विशेष तरह की, अब मान लीजिए कि साधारण तौर पर हम ये मान कर चलते हैं कि सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अस्तेय और परिग्रह, ये मूल जो नैतिक मूल्य हमारे यहाँ हैं, जो वेदों में है, उपनिषदों में है, गीता में कहा गया है, बुद्ध ने भी कहा, जैन में भी कहा गया है, विभिन्न ने कहा, बीसवीं शताब्दी में गांधी जी ने भी कहा। तो ये मूल जो हमारे नैतिक मूल्य जो है, ये मूल्य मूल रूप से ये पांच माने जाते हैं। इसमें यदि हम पूर्ण रूपेण सत्यवादी बन जाएं तो कभी-कभी हानि उठानी पड़ती है। एक थोड़ा एक मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा कि मान लीजिए कि एक लड़की है, युवा लड़की है, और कोई एक बदमाश लड़का उसके पीछे पड़ा हुआ है। वह भागते भागते कहीं किसी के पास पहुंच जाती है, वह व्यक्ति उसे छिपा लेता है, और जब वह लड़का दौड़ता है और पूछता है कि कोई लड़की इधर से गुजरी है या कहीं है यहाँ, तो वहाँ उसे सत्य बोलना चाहिए या असत्य बोलना चाहिए? तो उसके सामने ये समस्या होगी। यदि वह सत्यवादी है तब भी उसे सत्य नहीं कहना चाहिए, उसे असत्य ही कहना चाहिए, जिससे कि उस लड़की का जीवन सुरक्षित हो जाए। तो यहाँ कभी-कभी ये ये इसीलिए नैतिक मूल्य सापेक्ष होता है, परिस्थितिजन्य होता है। हम किस परिस्थिति में हैं और किस उस परिस्थिति में हमें किस तरह का मूल्य अपनाना चाहिए, इसकी आवश्यकता है, इसे सोचने की ज़रूरत है। इसलिए नैतिक मूल्य पूर्ण रूपेण निरपेक्ष तो नहीं हो सकता, लेकिन कुछ मूल्य शाश्वत माने जाते हैं। जैसे आ, आ, माता पिता की आज्ञा मानना, हालांकि लोग आजकल कितना मानते हैं कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन आ, वह माना जाता है कि बड़ों को आदर देना, और बड़ों को यदि आप सम्मान देते हैं तो खुद आपको सम्मान मिलता है। वह सम्मान बड़ों का नहीं होता है, वह खुद खुद आपका सम्मान होता है। यदि आप बड़ों को सम्मान नहीं देते, इसका मतलब खुद आप अपने आप का अनादर करते हैं, क्योंकि आप खुद नहीं समझ पा रहे हैं कि आप क्या हैं, आप अपने आप को नहीं जान पा रहे हैं। तो इसलिए सबसे बड़ा नैतिक मूल्य यह है कि आप खुद को जानिए, अपने आप को जानिए। वेदों में, उपनिषदों में कहा गया है कि आत्मानाम विद्या, बुद्ध ने कहा आत्मदीपो भव। तो इस तरह से अपने आप को जानना, यदि आप अपने आप को जान लेते हैं, आप क्या हैं, आपको क्या करना चाहिए, किस परिस्थिति में आपको क्या करना चाहिए, तो आप खुद ही नैतिक हो जाएंगे और नैतिक मूल्य आपके जीवन में आएगा। तो यह इसलिए वो आप परिस्थिति देखिए, देश, काल और परिस्थिति इस पर निर्भर करता है नैतिक मूल्य। और हालाँकि ये एक ऐसा विषय है जिस पर बहुत विस्तार से बात की जा सकती है और नीति शास्त्र में जितने नैतिक मापदंड दिए गए हैं उनके आधार पर इसकी विवेचना की जा सकती है, लेकिन समय का अभाव है, इसलिए मैं अपने शब्दों को यहीं विराम देता हूँ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हम आपके आभारी हैं कि आप इतने कष्ट सहते हुए भी हमारे बीच आए और आपने इतना प्रेरणादायी उद्बोधन दिया। काश समय और रहा था तो हम लोग आपको और भी सुनते, लेकिन आपने जो कुछ भी कहा है वो हमारे लिए एक सूत्र के रूप में ग्रहणीय है और निश्चित रूप से मानव जीवन कैसे बेहतर हो, यही हम सबों का उद्देश्य है, यही शिक्षा का भी उद्देश्य है और यही दर्शन का भी उद्देश्य है। तो आपके विचारों से हम सभी लाभान्वित हुए हैं और हम अपने विभाग की ओर से भी और पूरे अपने भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय लालू नगर मधेपुरा परिवार की ओर से भी आपके प्रति आभार व्यक्त करते हैं। और अब मैं आज के इस कार्यक्रम के अंतिम वक्ता के रूप में, इस कार्यक्रम के उद्घाटनकर्ता कहिए, अध्यक्ष कहिए, जो भी कहिए, सब कुछ ऑल इन ऑल, मैं अपने विभाग के पूर्व विभागाध्यक्ष, अपने गुरु और मानविकी संकाय के पूर्व संकाय अध्यक्ष, माननीय पूर्व कुलपति और दर्शन शास्त्र के जाने माने विद्वान, जिन्होंने भी कई पुस्तकें लिखी हैं और दर्शन शास्त्र के क्षेत्र में अपना एक विशिष्ट पहचान बनाया है, प्रोफेसर ज्ञानंजय द्विवेदी सर, मैं आपको आदर के साथ आमंत्रित करता हूँ।
आज के इस व्याख्यानमाला में हमारे बीच दर्शन के एक अद्भुत विद्वान प्रोफेसर नरेंद्र प्रसाद तिवारी जी, हमारे बीच प्रोफेसर मल्लिक साहब, professor Naresh ji, professor Usha ji, professor Sunil ji, BEd संकाय से आए हुए हमारे विद्वज्जन और इस कक्ष में उपस्थित सभी शिक्षक शिक्षक बंधुओं, छात्र छात्राओं, सबका मैं आज के इस व्याख्यानमाला में दर्शन शास्त्र विभाग की ओर से वह भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय की ओर से आप सबों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। यूँ तो सुधांशु जी के कार्यक्रम में इस तरह के आयोजन हमेशा जब से इस विश्वविद्यालय में विश्वविद्यालय में इन्होंने कदम रखा है, जहाँ भी रहे हैं, जिस रूप में भी रहे हैं, लेकिन इस तरह का कार्यक्रम हमेशा हमेशा करते रहे हैं, आप सब लोग अवगत होंगे।
प्रोफेसर मल्लिक साहब, प्रोफेसर नरेश साहब, प्रोफेसर उषा जी, सुनील जी, आप सभी लोगों के बारे में क्या कहूँ, आप सभी लोग हमारे क्या कहते हैं, बंधु तुल्य हैं, है ना। और हमेशा हमेशा से विश्वविद्यालय आज जहाँ पर है, मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप सभी लोगों का उसमें बिल्कुल पूर्णतया योगदान ही रहा है। आप लोग जहाँ भी रहे हैं, जिस रूप में भी रहे हैं, महाविद्यालय विश्वविद्यालय के विकास के लिए सतत चिंतित रहे हैं और उसी का परिणाम है कि आज हम लोग इस रूप में अवस्थित हैं। हमारा विश्वविद्यालय 92 में जब बना, आप इस विश्वविद्यालय का आप लोग पिलर ही हैं और बड़े बहुत ही अच्छा लगता है आप लोगों के साथ रहना, आप लोगों के साथ मिलकर के काम करना। एक सोच जो कि जिसे हम संरचनात्मक कह सकते हैं और प्रपंचात्मक कह सकते हैं। हमारी सोच जब संरचनात्मक होती है तो हम लोग संरचना करते हैं। एक ये सृष्टि जो कि हम लोग देख रहे हैं, ये ईश्वर की संरचना ही तो है। उनकी सोच का परिणाम है कि ये सृष्टि है, नदी नाले पेड़ पौधे झील झरने सब कुछ उनकी। और एक सोच प्रपंचात्मक होती है जिसे हम दर्शन में इविल कह सकते हैं, अशुभ कह सकते हैं। वो जो प्रपंचात्मक सोच होती है वो सिर्फ प्रपंच करती है, प्रपंच बैठ के गढ़ती है, वो कुछ करती नहीं है। तो आप लोगों की सोच विश्वविद्यालय के लिए हमेशा संरचनात्मक रही है। हालांकि कुछ लोग प्रपंचात्मक सोच भी रखते रखते हैं, लेकिन मेरे विचार से जो प्रपंचात्मक सोच रखते हैं वो कुछ समाज को, किसी को कुछ दे नहीं पाते, प्रपंच ही करते रहते हैं। तो हमारी आपकी सोच संरचनात्मक हो और मैं इस बात के लिए बड़े गर्व अनुभव करता हूँ कि हमारे साथ जो भी हमारे भाई बंधु रहे, सबकी सोच पूरी तरह से संरचनात्मक ही रही है। मुझसे बढ़ कर के संरचना की सोच करने वाले डॉक्टर नरेश जी बैठे हुए हैं, मल्लिक साहब बैठे हुए हैं, उषा जी बैठी हुई हैं। आप सभी लोगों के संरचनात्मक सोच का परिणाम ही है कि आज हम लोग इस रूप में हैं। आज मानव जीवन में नैतिक मूल्यों की महत्व की चर्चा हो रही है। आप सभी विद्वज्जनों ने अनेक सह रूपों में इस पर प्रकाश डाला है। कुछ शब्दों में मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी संस्कृति में हमारे जो मूल्य हैं वो दो रूपों में अगर सबको कंबाइन करके देख लें तो दो रूपों में सामने आते हैं। एक तो सांसारिक मूल्य है, एक पारलौकिक मूल्य है।
अधिकांशतः दर्शन के ऊपर इस चीज़ का आरोप लगाया जाता है कि हम लोग पारलौकिक मूल्यों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, सांसारिक मूल्यों पर कम ध्यान देते हैं। लेकिन यह सोच या इस तरह के विचार रखना खास तौर से दर्शन के लिए पूरी तरह से अक्षम्य है। ये कह लीजिए कि जितना हमारे चिंतकों ने, हमारे नीतिज्ञों ने, हमारे मनीषियों ने सांसारिक मूल्य की चर्चा की है, सांसारिक मूल्यों के बारे में बताया है, उसी के बल पर आज ये सांसारिक मूल्य या मानव जीवन टिका हुआ है। जब हम सांसारिक मूल्य की बात करते हैं तो कर्मशील होता है सांसारिक मूल्य। हम कर्म करते हैं और कर्म करने में हमें ध्यान रखना चाहिए कि कर्म करने के समय में पारिवारिक मूल्य, सामाजिक मूल्य, जड़ जगत, चेतन अचेतन, पशु पक्षी, नदी नाले, पेड़ पौधे, किसी के भी मूल्यों का हनन न हो, वो हमें कर्म करना चाहिए चाहिए। सांसारिक मूल्यों के अंतर्गत जब हम कर्म करते हैं तो इस सृष्टि पर, इस धरा पर के किसी के भी मूल्य का हनन न हो, वो हमारा सांसारिक मूल्य है। बहुधा होता ये है कि हम अपने सुख सुविधा के लिए प्रकृति का प्रकृति को, प्रकृति का विनाश करते हैं, अपनी सुख सुविधा के लिए परिवार को, समाज को, जीव जंतु को, पेड़ पौधे, पशु पक्षी सबको हनन करते हैं। ये सांसारिक मूल्यों को अस्थायित्व प्रदान करने के लिए ये मूल्य सांसारिक मूल्य नहीं कहे जा सकते। हमारे चिंतकों ने, नीतिज्ञों ने बताया कि हम सांसारिक कर्म करें, लेकिन किसी के भी मूल्य का हनन ना हो। अगर हम सांसारिक मूल्यों की स्थापना करने के लिए जीव जंतु, पेड़ पौधे, नदी नाले या समाज परिवार किसी का को भी अगर हम लोग नुकसान करते हैं तो ऐसी स्थिति में वो सांसारिक मूल्य नहीं कहे जाए। जब भी मूल्य शब्द आ जाते हैं तो जो हमारे कर्म होते हैं वो विविध सीमाओं में बंध जाते हैं, उन मूल्यों से उतर हम कर ही नहीं सकते हैं। और जब पारलौकिक मूल्य की बात हम करते हैं तो पारलौकिक मूल्यों के अंतर्गत हमारे मनीषियों ने चार प्रकार के पुरुषार्थ की व्याख्या किया, हम लोग जानते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष।
इन चार प्रकार के पुरुषार्थों में अर्थ और काम जो है ये सांसारिक मूल्य ही तो है। धर्म और मोक्ष का संबंध पारलौकिक मूल्य से होता है। तो जो सांसारिकता है हमारी पुरुषार्थों में धर्म और काम, इसको भी हमारे नीतिज्ञों ने विभिन्न प्रकार के नैतिक मूल्यों से बांध के रखा है। हमें अर्थ का उपार्जन करना चाहिए, हमारे हमारे पुरुषार्थों के अंतर्गत आता है, लेकिन किसी के मूल्य का हनन करके नहीं। हमें काम की पूर्ति करनी है, लेकिन किसी के मूल्यों को किसी के मूल्यों को हनन करके नहीं। इन दोनों को ही हमारे नीतिज्ञों ने धर्म की रस्सी से बांध के रखा है। यानी अर्थ और काम को हमारे नीतिज्ञों ने धर्म की रस्सी से बांध के रखा है, कभी इसे उन्मुक्त नहीं छोड़ा गया। आज के परिवेश में हम आप देख सकते हैं कि अर्थ के लिए लोग क्या-क्या नहीं कर रहे हैं। तो जब जब ही ये रस्सी ढीली पड़ेगी, अर्थ और काम को छोड़ा जाएगा, इस धर्म की रस्सी से अलग किया जाएगा, मूल्यों का पतन होगा और जो स्थितियां उत्पन्न होंगी जिसके बहुत सारे दुष्परिणाम हम लोग देख रहे हैं, और आगे की क्या स्थिति होगी अगर इन नैतिक मूल्यों की सुरक्षा संरक्षण नहीं की गई, क्या स्थिति होगी इसकी कल्पना की जा सकती है। धर्म और मोक्ष का संबंध हमारे पारलौकिक मूल्यों से होता है। तो सांसारिक मूल्य और पारलौकिक मूल्य दोनों ही प्रकार के मूल्यों के बारे में यदि हम विचार करें तो पाते हैं कि किसी भी इस वातावरण के, प्रकृति के किसी के भी मूल्यों का हनन नहीं हो। अगर हम जीव जंतु, पशु पंछी, पेड़ पौधे, प्रकृति का विध्वंस करके हम किसी मूल्य की स्थापना करते हैं तो मानव के हित में नहीं होता है। हमारी मूल्य दूसरी तरफ हम पाते हैं कि लौकिक मूल्य और पारलौकिक मूल्य चारों की व्याख्या, दोनों ही मूल्यों को चार प्रकार के पुरुषार्थों में बांध के जब हम देखते हैं, अर्थ और काम को धर्म की रस्सी से कभी भी अलग नहीं रखना चाहिए। और जब धर्म मोक्ष का आपका क्या हो गया, साधन माना गया है। उषा मैडम ने चर्चा की कि बच्चे आते हैं, वो पूछते हैं कि हम आ, मेरा भाई इम्तहान देना चाहता है सी आई ए का, वो बीमार है।
यहाँ पर साधन मूल्य और साध्य मूल्य, हमारे नीतिज्ञों ने बताया कि साध्य कुछ भी हो, लेकिन जो हमारा साधन मूल्य है, ये साधन ही हमारे अधिकार में है। कर्मणि एवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, गीता कहती है। हमें पूरी दृष्टि, पूरी तन्मयता और तत्परता के साथ साधन पर ही ध्यान देना है, साध्य पर नहीं। साधन यदि अच्छा है तो निश्चित रूप से उसका परिणाम क्या होगा, अच्छा ही होगा। और यदि हमारा ध्यान साध्य पर जाता है तो हम साधन की पवित्रता पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। किसी भी परिस्थिति में हमें हमेशा साधन की पवित्रता पर ही ध्यान देना चाहिए। हम लोग डाकू मान सिंह और संत रैदास जी के बारे में जानते हैं। दोनों का काम क्या था? गरीबों की सेवा करना। संत रैदास भी वही करते थे और डाकू मान सिंह भी वही करता था। अमीरों को घर से लूटता था, गरीबों में बांटता था। संत रैदास क्या करते थे? अमीरों के घर से उनके पुराने कपड़े, फटे जूते मांग के ले आते थे, उसको ठीक ठाक करते थे और गरीबों के बीच में बांटते थे। वो संत कहलाए और एक डाकू कहलाया। दोनों में साधन की पवित्रता पर ही ध्यान दिया गया है। डाकू मान सिंह अमीरों को लूटता था, गरीबों में बांटता था। और संत रैदास जो है क्या करते थे? अमीरों के घर से मांगते थे और उसको ठीक ठाक करके गरीबों में बांटते थे। तो हमेशा हमारा जो मूल्य है वो साधन की पवित्रता पर ही बल देता है। हमारा साधन पवित्र होगा, निश्चित रूप से जो उसका परिणाम होगा वो अच्छा ही होगा। भले ही निकट भविष्य में उसके परिणाम अच्छे हों, लेकिन यदि हमारा साधन पवित्र है और दूसरी तरफ वो साधन ही तो हमारे अधिकार में है। हम खेती करते हैं, क्या उसका फसल कैसी होगी, क्या उसका परिणाम होगा, हमें मालूम नहीं है, लेकिन हम पूरी तन्मयता के साथ खेती तो कर सकते हैं। तो हमेशा हमें अपने मूल्यों के साथ, मूल्यों के अंतर्गत साधन की पवित्रता पर ध्यान देना चाहिए। साध्य मूल्य कभी भी हमारा नहीं होना चाहिए। दूसरी तरफ साधन हमारा पवित्र है, निश्चित रूप से उसके परिणाम क्या होगा, उसको मूल्य क्या होगा, अच्छा ही होगा। जिस धरा पर हम हैं, हम अपनी नैतिक मूल्यों को लेकर कभी विश्व की विद्या गुरु कहे जाते थे।
हमारे पास उतनी भौतिकता या उतनी भौतिकवादी संपन्नता उस समय नहीं थी। हम अपने आध्यात्मिकता के बल पर, अपनी नैतिक मूल्यों के बल पर विश्व के विद्या गुरु थे और आज भी पूरा विश्व मूल्यों के लिए, जीवन की रक्षा के लिए, उसकी निरंतरता कायम रखने के लिए भारत की तरफ देखता है कि कोई मूल्य वहाँ से प्रस्फुटित होगा, वहाँ से निकलेगा। और पूरे विश्व की रक्षा इन्हीं नैतिक मूल्यों से ही हो सकती है। युद्ध के जरिए कभी शांति की स्थापना नहीं हो सकती। क्यों? आप युद्ध करेंगे तो उसका परिणाम क्या होगा? युद्ध के रूप में ही उसका परिणाम आपके सामने आएगा। आग कभी आग से नहीं बुझता है। तो शांति की स्थापना के लिए हमें नैतिक मूल्यों पर ध्यान देना आवश्यक है। हमारी व्यवहारिक समस्याएं आएंगी और जाएंगी, लेकिन ये जीवन है और आगे यदि मानव जीवन रहेगा तो उसको, उस मानव जीवन को सुरक्षित संरक्षित कौन रखेगा? छोटा सा उत्तर में नैतिक मूल्य ही रखेंगे उसे। काल महाकाल प्रलय काल आया और गया, युगों युग बदल गए, हम कलयुग में हैं, द्वापर त्रेता सतयुग सब समाप्त हो गया, लेकिन जो हमारे नैतिक मूल्य थे वो हमारे नैतिक मूल्य हैं, वो ये प्रतिबिंबित करते हैं कि आगे यदि मानव जीवन है तो इन मूल्यों की सतत रक्षा करनी पड़ेगी। यही हमारी पहचान है, भारत भारतीय संस्कृति की यही पहचान है। आज भौतिकवादी मूल्य हमारे देश में हमारे ऊपर हावी हो रहे हैं, लेकिन ये लाभ केंद्रित भौतिकवादी मूल्य जो हैं ये स्थायी नहीं है। इससे हम सतत जीवन जीवन की सुरक्षा संरक्षा कल्पना नहीं कर सकते। जब भी हमें करना होगा उसके लिए यदि हम मूल्यों को संरक्षित रख सकते हैं तभी हमारा जीवन संरक्षित रह सकता है। तो ये जो मूल्य हैं यही तो हमारा जीवन है, यही तो हमारी पहचान है। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि भौतिकवादी मूल्यों की स्थापना करने के लिए हमारे जो नैतिक मूल्य हैं, जो आध्यात्मिक मूल्य हमारे हैं, जिस पर हम टिके हुए हैं, उसको विध्वंस करना चाहते हैं। इस बिंदु पर हमें सतर्क रहने की भी आवश्यकता है, क्योंकि ये समस्या नहीं, ये एक चिंता का विषय है। चिंता का विषय इस रूप में है कि हम अपने आने वाली पीढ़ी को क्या दे रहे हैं। क्या ये भौतिक मूल्य जो हम अपने आने वाले बच्चों को यदि देते हैं तो वो कितनी पीढ़ी तक चल सकता है और कब तक हम लोग सुरक्षित और संरक्षित रह सकते हैं, इस पर भी विचार करने की आवश्यकता है।
मैं तो कहना चाहूँगा, सरकार कोई हो, कोई पंथ हो, कोई संप्रदाय हो, कोई धर्म हो, या आज के परिवेश में बहुत से लोग कहते हैं बहुत पहुँचे हुए फकीर हैं, वो पहुँचा हुआ फकीर ही क्यों न हो, इस सब का दायित्व बनता है कि हम अपने नैतिक मूल्यों को सुरक्षित रखने का संकल्प लें, क्योंकि ये नैतिक मूल्य ही हमें जीवन प्रदान कर रहे हैं और अगर आगे जीवन है तो ये नैतिक मूल्य ही उसे सतत बनाए रखेंगे। हमारे नीतिज्ञों ने नीति शास्त्र में नीतिगत कर्मों, अनैतिक कर्मों की व्याख्या की है। नैतिक कर्म जो होते हैं, इसके विपरीत अनैतिक कर्म और कुछ कर्म हमारे नीति शून्य कर्म भी होते हैं। जैसे बालक हो गए, पागल हो गया, या वनस्पति जगत के कार्य आप जा रहे हैं रास्ते पर, आप ऊपर पेड़ गिर गया, तो ये सब कर्म क्या होते हैं? नीति शून्य होते हैं। इस पर हम नैतिक अनैतिक का निर्णय ही नहीं ले सकते। तो जिसके अंदर नैतिक अनैतिक निर्णय करने की क्षमता है उसे ही तो हम मानव कहते हैं। अन्यथा वनस्पति जगत, पशु जगत, बालक, पागल, इस सब के कर्मों पर हम नैतिक निर्णय नहीं ले पाते। क्यों नहीं ले पाते? क्योंकि इनके कर्म नीति शून्य कर्म के अंतर्गत आते हैं। आप एक आ, पत्थर फेंकते हैं आम का फल तोड़ने के लिए, वो आम का फल नहीं टूटता है, वो पत्थर किसी बालक के ऊपर गिरता है, बच्चे का सर फट जाता है। क्या ऐसे कर्मों को आप क्या कहेंगे? नैतिक कहेंगे या नैतिक कहेंगे? वहाँ पर आपका उद्देश्य, आपका अभिप्राय है आम का फल तोड़ना, परिणाम होता है कि फल टूटता नहीं, वो बच्चे पर लिखता है। दूसरी तरफ कोई भिखारी आपके यहाँ भीख मांगने आता है, आप उसे उससे तंग आ गए हैं, अब सोने का बड़ा सा सिक्का उसके सर पे इसलिए मारते हैं कि भिखारी मर जाए, वो नहीं मरता। तो सवाल ये होता है कि हमारे जो कर्म होते हैं, जिसे हम नैतिक कह लेते हैं, अनैतिक कहते हैं, नीति शून्य कर्म, ध्यान रखिए, नीति शून्य कर्म मानव से संबंधित नहीं है, उस पर हम नैतिक अनैतिक का निर्णय ले ही नहीं सकते हैं। लेकिन जिस पर हम नैतिक निर्णय लेते हैं कि ये नैतिक हो रहा है, अनैतिक हो रहा है, ये कर्म मानव जीवन से संबंधित है। क्यों? कि मानव जीवन में संकल्प करने की स्वतंत्रता है।
हम आप जानते हैं सृष्टि की संरचना में जो जस करें तो तस फल चाखा, जैसा किया वैसा। एक प्रश्न उठता है कि जैसा मैंने किया वैसा हमको मिल मिल रहा है या मिल मिल चुका है तो हम ईश्वर को क्यों माने? तो नैतिकता वहाँ स्टैंड करती है, वो कहती है कि ईश्वर ने आपने जैसा किया दिया तो वैसे ही आपको है, लेकिन उसने अपनी तरह से आपको दिया है फ्रीडम ऑफ विल, संकल्प करने की शक्ति, ये सिर्फ आपको दिया है, जिसे मानव जीवन कह रहे हैं। अगर आपको संकल्प करने की शक्ति नहीं है तो आप मानव नहीं है। तो जिस जो कर्म आप संकल्प करके, संकल्प की शक्ति का उपयोग करके करते हैं, वही कर्म हमारे आपके नैतिक अनैतिक के अंतर्गत आते हैं। जिन कर्मों को आपने संकल्प करके किया ही नहीं, किसी ने जबरदस्ती करवा लिया, कलम पकड़ के दस्तखत करवा लिया, किसी के मोह में आपके आप आकर कोई कर्म कर दिए, या जिन कर्मों में आपका सीधा सीधी संकल्प नहीं है, वो कर्म नैतिक अनैतिक के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो फ्रीडम ऑफ विल, संकल्प करने की शक्ति, यही मानव जीवन है। अगर आप में संकल्प करने की शक्ति नहीं है तो आप मानव कहलाने लायक नहीं है। हमारे नीतिज्ञों ने भी ये पर्सन व्यक्ति बनो की बात की। क्या हम लोग व्यक्ति नहीं हैं? हम आंख से देखते हैं, लेकिन नीतिज्ञ कहते हैं कि हम ये आंख साधन है देखने का, हम देखते हैं मन से, आत्मा से, हृदय से। आपकी आंख खुली है, पूछो कोई गया तो आप कहेंगे मेरा ध्यान उधर नहीं था। तो जब हम अपनी संकल्प शक्ति का उपयोग करके किसी क्रिया का संपादन करते हैं तो नैतिक अनैतिक के अंतर्गत आता है। ज़्यादा कुछ नहीं कह करके मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि हमारी समस्याएं आएंगी और जाएंगी, लेकिन अगर जीवन है और जीवन रहेगा तो नैतिक मूल्यों की सुरक्षा संरक्षा तो हमें करनी ही है। और हमारी इसी पीढ़ी का दायित्व होता है कि हम अपनी नैतिक मूल्यों को सुरक्षित संरक्षित करके आगे बढ़ाएं। यही हमारी पहचान है। आज होता क्या है, एक चतुर माली का करता क्या है कि वो अपना नया पौधा लगाने के लिए बगीचे में पुराने पौधे को झाड़ झंखाड़ के नाम पर कि ये यूजलेस है, आ, फूल भी है तो इसमें सुगंध नहीं है, ये दिस है दैट है, उसको उखाड़ करके फेंक देता है और अपने नए पौधे को पूरी आत्मीयता के साथ वहाँ पर आरोपित कर देता है। आज हम लोगों के साथ भी यही हो रहा है। हमारी संस्कृति को, हमारे मूल्यों को पुराना है, प्रगतिशील नहीं है वगैरह वगैरह कह करके एक तरफ हटा दिया जा रहा है, फेंका जा रहा है।
और वो भौतिकवादी मूल्य बड़े प्रेम से आरोपित किए जा रहे हैं कि ये ठीक है, ये हमें, हमको आपको भी लगता है अरे हम लोग कहाँ फंसे हुए थे, किस पचड़े में, अच्छा तो यही है। लेकिन हमें इस बिंदु पर सतर्क रहने की आवश्यकता है। हमारे नैतिक मूल्य ही हमारी पहचान है और हमारे नैतिक मूल्य ही अगर मानव जीवन है तो जीवन को सुरक्षित और संरक्षित रख सकेंगे। तो आज एक बार फिर मैं आप सभी लोगों का दर्शन विभाग की ओर से, विश्वविद्यालय परिवार की ओर से आप सभी लोगों का हृदय से स्वागत करता हूँ। और इतना ज़रूर कहूँगा कि हम अपने मूल्यों की सुरक्षा के लिए हम संकल्प लें कि हम अपने मूल्यों की सुरक्षा करेंगे और आने वाली पीढ़ी को हम इन मूल्य जो हमारे नीतिज्ञ स्थापित किए हैं, चाहे वो सांसारिक मूल्य हो, चाहे वो पारलौकिक मूल्य हो, हम अपने आने वाली पीढ़ी को देंगे। मूल्यों के अंतर्गत सांसारिकता के बारे में जैसा मैंने बताया, एक बार फिर किसी भी मूल्य, कोई भी मूल्य हम उस रूप में स्थापित करें कि नदी, नाले, पेड़ पौधे, वनस्पति जगत, पर्यावरण, समाज, परिवार, किसी का हनन नहीं हो। अगर किसी का हनन करके हम किसी भी मूल्य की स्थापना करते हैं तो वो मूल्य दीर्घायु नहीं होंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं धन्यवाद देता हूँ आप लोगों को।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हम आपके आभारी हैं इतने सारगर्भित व्याख्यान के लिए और क्षमा प्रार्थी भी हैं कि हम आपको ज़्यादा समय नहीं दे पाए। और आप जैसे विद्वान का, जिनका कि नीति शास्त्र पर पुस्तक भी प्रकाशित है बड़े बड़े प्रकाशन संस्थानों से, उनको इतने चंद शब्दों में कहने के लिए बोल देना यह एक तरह से अत्याचार ही है आपके ऊपर, तो मैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। और नीति शास्त्र में तो कहा भी गया है कि नैतिकता का जो सबसे बड़ा मापदंड है वो यही है कि दूसरों के साथ वैसा व्यवहार नहीं करें जो आप चाहते हैं कि दूसरे आपके साथ नहीं करें, और इसके उलट कहिए कि दूसरे के साथ वही व्यवहार करें जो आप चाहते हैं कि दूसरे आपके साथ करें। तो इस दूसरा जो है अदर, इसमें दर्शन शास्त्र न केवल मनुष्य बल्कि पूरे संपूर्ण चराचर जगत को लेता है, जो कि आपने हम सबों को बताया। सिर्फ हम नैतिकता का पालन सिर्फ मानव जीवन के उत्थान के लिए नहीं, बल्कि जितनी प्रकृति है, चराचर जगत है, उसके उत्थान के लिए नैतिक मूल्यों की आवश्यकता है। और अब ज़्यादा समय मैं आप सबों का नहीं लेना चाहता हूँ। सिर्फ अंत में मैं चाहूँगा कि विनय जी हमारे सामाजिक समाज शास्त्र विभाग के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर राणा सुनील सिंह सर का सम्मान करेंगे।
तो हम लोग छूट गया था सर का सम्मान, इसके लिए हम <laughs> सर का सम्मान करेंगे। और सर को हम अपना अतिथि नहीं मानते हैं बल्कि अपने विभाग का ही अंग मानते हैं, इसलिए हम सर से ही अनुरोध करेंगे, सर आप ही संक्षेप में कम शब्दों में धन्यवाद ज्ञापन करें प्लीज सर। लगा दिए थोड़ा सा ऋषभ जी लगा दीजिए।
ज्ञानंजय द्विवेदी सर, पूर्व कुलपति बीएनएमयू, हमारे वरिष्ठ शिक्षक भी रहे। हम लोग बरसों सर को सुनते रहे, आज भी सुने। सर के कहने का जो सांसारिक और पारलौकिक, नैतिक अनैतिक, अच्छा बुरा, वांछित अवांछित, ये सब जो है मानव के लिए है। मानव को हर वक्त यह ध्यान रखना है जो सही तरीका है उसी का प्रयोग करें, जो गलत है उस रास्ते पर नहीं चलें। अगर सही जो है आप उस पर जब चलते हैं वह नैतिक है। अच्छा और बुरा, अच्छा जो है उसको आप करें, बुरा जो है उसको नहीं करें। और सर को अगर और मौका देते, सुनने में अच्छा लग रहा था, हम लोग का ज्ञानवर्धन हो रहा था। हमारी इच्छा थी कि सर और बोलें, लेकिन समय है। तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। मुख्य वक्ता प्रोफेसर नरेश प्रसाद तिवारी, दर्शन शास्त्र विभाग, पटना विश्वविद्यालय पटना। आपको पता होना है कि दर्शन शास्त्र के अध्यक्ष रहे बिहार के भी और राष्ट्रीय भी। सर का नाम सब लोगों ने पहले से भी सुन रखा है। सर को भी हम लोग सुन रहे थे, लग रहा था कि अभी सर थोड़ा और बोलें, हम लोग सुने, हम लोगों का ज्ञानवर्धन होगा। सर ने सापेक्ष और निरपेक्ष, सापेक्ष जो होता है वह सर तुलना कर देते हैं, हम सर तुलना कर देते हैं। अब देखिए, भारत में शादी के पूर्व लड़के लड़की को यौन संबंध करने की स्वीकृति नहीं है, ये हमारे नैतिकता में है। लेकिन दूसरे देश में ऐसा नहीं है। तो सर ने एक बात और कहा था कि हर एक जगह का नैतिक जो है वह अलग-अलग है, अलग-अलग है। ढेर सारे ये में देखेंगे। और परिवार की नैतिकता, शैक्षणिक संस्था की नैतिकता, राजनीतिक नैतिकता, सांस्कृतिक नैतिकता, आर्थिक नैतिकता, व्यवसाय करने वाले जो हैं। अब आप हर समय कहेंगे राजनीति करने वाले की नैतिकता जो है, हम लोग विषयांत मतलब हम लोग भ्रमित होते हैं, हमें उनकी हर का जो है अलग-अलग है, एक जैसा नहीं होगा। सर ने एक उदाहरण और दिया था ना कि एक लड़की के पीछे कोई लड़का लग गया, लड़की भागते हुए जा रही है और फिर एक सज्जन उसको अपने घर में रख लेते हैं छिपाकर, और उस समय उनसे पूछा जाता है कि एक लड़की इधर से गई, नहीं नहीं मैंने नहीं देखा ना, इधर नहीं गई है। वो असत्य बोले, लेकिन उनका असत्य बोलना वहाँ नैतिकता है। तो सर का भी बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। मुख्य अतिथि प्रोफेसर आर के मल्लिक सर हमारे बीच हैं, मानविकी के संकायाध्यक्ष हैं। सर ने कहा कि हम लोग जो काम करते हैं, जो सही काम है, वही नैतिकता है। नरेश बाबू को जब लोग हम लोग देखते हैं कि भाई हर समय काम ही करते रहते हैं, वेतन ये भी वही लेते हैं, मैं भी वही लेता हूँ, और लगता है कि इतना वक्त जो है ये देते हैं। लोग क्या बोलता है, लेकिन ये विश्वविद्यालय के हित में काम करते हैं। लोग अपने घर को बनाने में ऐसे नहीं दिलचस्पी लेते हैं। आज ये सब जो देख रहे हैं, खर्च तो हुआ विश्वविद्यालय का, लेकिन काम करवाए ये घूम घूम कर। तो ये ये इन ये समझते हैं कि हमारा काम है, सही काम है, सही काम हम करते हैं। तो मलिक सर ने उदाहरण दिया अपने विषय में, मैडम के विषय में, अन्य लोगों के विषय में, कि जो सही काम है उसको हम लोग करें, वही नैतिकता है। बहुत बहुत आभार सर आपका, धन्यवाद सर। विशिष्ट अतिथि प्रोफेसर नरेश कुमार, निदेशक आईक्यूएसी bnmu मधेपुरा।
सर ने भी नैतिकता जो है मानव जीवन में नैतिक मूल्यों के महत्व पर जो है प्रकाश डाला, हम लोग सुने, लाभान्वित हुए। सर का भी आभार और बहुत बहुत धन्यवाद। एक व्यक्ति सचमुच में, जो सर ने भी कहा ज्ञानंद जी, कि वो मधेपुरा जब से आए, पहले से भी लोग सुनते थे, नौकरी करने सब लोग आए, सब लोग नौकरी कर रहे हैं, लेकिन जब से आए वह शिक्षक और कोई दूसरे नहीं, डॉक्टर सुधांशु शेखर हैं, प्रभारी विभागाध्यक्ष दर्शन शास्त्र विभाग। लगातार सीरीज में, लगातार सीरीज में जब कोरोना काल में सब लोग घर में दुबके हुए थे तो ऑनलाइन जो है इस तरह के कार्यक्रम करते रहे, आयोजित करते रहे। मतलब ये अपने काम में उस विषम काल था, उस काल में भी अपने काम को करते रहे, जो इनका मूल काम था। तो यह इनकी नैतिकता है, इसी नैतिकता के बल पर जो है इनकी पहचान है और समाज को लाभ हो रहा है। इन्हें भी बहुत बहुत धन्यवाद और आभार आपका कि आप।